क्या नेपाल में हवाई सफर करना खतरे से खाली नहीं है? अभी पिछले ही साल की बात है जब 14 जनवरी 2023 को पोखरा में एक बड़ा प्लेन क्रैश हुआ था। इसमें पांच भारतीयों समेत अड़सठ लोगों की जान गई थी। यति एयरलाइंस का प्लेन काठमांडू से 205 किलोमीटर दूर पोखरा में हादसे का शिकार हो गया। ये वहां क्रैश हो गया। प्लेन में सवार अड़सठ यात्री और चार क्रू मेंबर सभी की जान चली गई। विमान पोखरा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर लैंडिंग से महज 10 सेकंड पहले ही पहाड़ी से टकरा गया। इससे प्लेन में आग लगी और वो खाई में जा गिरा। हादसे में सभी अड़सठ लोगों की मौत हो गई। ये तो सिर्फ एक हादसा है। पिछले 12 सालों में नेपाल में 23 बड़े विमान हादसे हो चुके हैं। पिछले साल जनवरी को यति एयरलाइंस के क्रैश में अड़सठ लोगों की मौत हुई। इससे पहले की अगर बात करें 29 मई 2022 को जब तारा एयर का एक विमान क्रैश हो गया मस्तंग में, जहां 22 लोगों की जान चली गई। 12 मार्च 2018 को यूएस बांग्ला एयरलाइन क्रैश हुआ। ये क्रैश काठमांडू में हुआ, इक्यावन लोगों ने अपनी जान गंवा दी। 24 फरवरी 2016 को तारा एयरप्लेन क्रैश हुआ जोमसोम में, इसमें 20 यात्रियों ने अपनी जान गंवा दी। आप देखिए सिलसिलेवार तरीके से अगर पुराने रिकॉर्ड को भी आप देखेंगे, फिर चाहे वो साल 2016 हो, 14 हो, 12, साल 2012 में तो दो प्लेन क्रैश हुए। एक प्लेन क्रैश हुआ 14 मई 2012 को और दूसरा 28 सितंबर 2012 को। अग्नि एयर और सीता एयरलाइंस का विमान जोमसोम और काठमांडू में अलग अलग वक्त पर क्रैश का शिकार हुआ, जिसमें 15 और 19 लोगों की जान चली गई। नेपाल में जिस तरीके से विमान हादसे हो रहे हैं, उससे लोगों के मन में एक डर पैदा हो गया है, एक संशय होता है। लोग अब नेपाल में एयर ट्रैवलिंग से बचते हुए नजर आते हैं। लेकिन सवाल यह है कि आखिर जिस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट को बहुत ही सुरक्षित माना जाता है, वही नेपाल में मौत बन जाता है। आखिर नेपाल में आए दिन प्लेन हादसे के शिकार क्यों हो रहे हैं? आखिर नेपाल में विमान बार बार हादसे का शिकार क्यों होते हैं? इसके भी कुछ कारण हैं, वो अब मैं आपके सामने रखती हूँ। तीन बड़ी वजह है। सबसे बड़ी वजह भौगोलिक परिस्थिति है, जो पायलट्स के लिए बड़ी चुनौती है। ये हादसे के लिए जिम्मेदार है जो नेपाल का टेरेन है, यहाँ के लैंडस्केप लैंडस्केप है, वो इसके लिए जिम्मेदार है। नेपाल एक पहाड़ों पर बसा हुआ देश है जहां पर सक्रिय घाटियों का जाल है। नेपाल की भौगोलिक स्थिति पायलट्स के लिए एक बड़ी चुनौती है। नेपाल में माउंट एवरेस्ट समेत दुनिया की आठ सबसे ऊंची चोटियां हैं। नेपाल का जो एकमात्र इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो सकरी घाट में ही बना हुआ है।
जिसकी वजह से विमानों को टेक ऑफ करने के बाद उसे मुड़ने के लिए सही जगह नहीं मिल पाती और ये सबसे बड़ा चैलेंज है। नेपाल में दुनिया के आठ सबसे ऊंचे पहाड़ हैं। नेपाल में बार बार होते हुए विमान हादसों की दूसरी वजह क्या है, अब वो आपके सामने रख देती हूँ। पहली वजह हमने आपको बता दिया कि वहाँ का जो टेरेन है वो है ही इस तरीके का जो एक बड़ा चैलेंज है। दूसरी वजह है तेजी से बदलता हुआ मौसम। नेपाल में मौसम बहुत जल्दी बदलता है। पहाड़ी इलाकों में आप वैसे भी जानते हैं कि मौसम बहुत तेजी से करवट लेता है। अभी नेपाल तो पूरा देश ही पहाड़ी है। बदलते हुए मौसम के चलते पायलट्स को प्लेन नेगेटिव करने में परेशानी होती है, नेविगेट करने में परेशानी होती है। बदलते मौसम से पायलट को रनवे के व्यू में भी दिक्कत आ जाती है, व्यू क्लियर नहीं मिलता और कई बार तो बर्फबारी होती है और बर्फबारी के चलते रनवे पर फिसलन की स्थिति आ जाती है। जरा सी चूक और लैंडिंग हो या फिर टेक ऑफ हो, ये दो मोमेंट जो सबसे क्रूशियल मोमेंट होते हैं, ये मोमेंट खतरनाक हो जाते हैं। अगर पायलट को व्यू ठीक से नहीं मिलेगा, मौसम बदल जाएगा, ऐसी परिस्थिति में टेक ऑफ और लैंडिंग दोनों ही बड़ी ही मुश्किल हो जाती है और कई बार ये जानलेवा भी साबित होती है। अब तीसरी वजह आपके सामने रख दें। दूसरी वजह हमने आपको बता दी कि तेजी से बदलता हुआ मौसम, पहली वजह नेपाल का टेरेन और तीसरी वजह है आधुनिक रेडार और ट्रेंड स्टाफ ना होना। नेपाल में होते बार बार हादसों की तीसरी वजह आधुनिक रेडार का ना होना, ट्रेंड स्टाफ की कमी का होना। जी हाँ, एविएशन एक्सपर्ट्स की अगर माने तो जो तकनीक होनी चाहिए इस देश में वो तकनीक नहीं है और इसी के चलते पायलट्स को प्लेन को नेविगेट करने में परेशानी होती है। नेपाल में कई पुराने प्लेन ऑपरेट किए जा रहे हैं जिनमें मॉडर्न रेडार सिस्टम है ही नहीं। यहाँ तक कि एटीसी में भी ट्रेन स्टाफ की कमी है और इसी के चलते पायलट्स को एटीसी से कोऑर्डिनेशन करने में भी परेशानी आती है। कई बार स्टाफ की कमी के चलते एटीसी में काम कर रहे लोगों को ओवर टाइम करना पड़ता है और ओवर टाइम का भी बड़ा असर इस तरीके के हादसों में दिखाई देता है।